Hello friends, welcome to my channel. तो चलिए आज देखते हैं पैंतालीसवीं bpsc prelims previous questions और उसमें भी Geography देखेंगे और साथ ही साथ Civics देखेंगे, ठीक है। और इससे पहले प्रीवियस जो है हिस्ट्री का हमने अपलोड कर दिया है। तो चलिए आज प-, का पहला क्वेश्चन देखते हैं कि ये 2002 का सेट है दोस्तों, ठीक है। पैंतालीसवीं bpsc 2002 में हुआ था। आइए देखते हैं। हम्म, राजस्थान की राजधानी कौन सी है? तो अभी भी क्वेश्चन का लेवल लगभग यही रहता है, लेकिन इतना इजी क्वेश्चन नहीं रहता है, कुछ हुआ है तो पूरे प्रीवियस को देखते हैं, देखेंगे धीरे धीरे। तो चलिए, राजस्थान की राजधानी कौन सी है? तो ये आंसर तो आप बखूबी जानते हैं, ठीक है, जयपुर, ऑप्शन ए होगा। ये आगे पीछे उससे कोई मतलब नहीं। राजस्थान की राजधानी जयपुर को गुलाबी शहर के नाम से भी जाना जाता है। आइए नेक्स्ट देखते हैं, गुजरात की राजधानी कौन सी है? गोधरा, गांधीनगर, बड़ौदा, अहमदाबाद, ठीक है। तो गुजरात की राजधानी गांधीनगर है, ऑप्शन सी। आइए नेक्स्ट देखते हैं, एशिया का सबसे बड़ा जलप्रपात हुंडरू किस जगह के पास है? रांची, हजारीबाग, जमशेदपुर, बोधगया। तो ये जो है एशिया का सबसे बड़ा जलप्रपात हुंडरू जो है सुवर्णरेखा नदी पर स्थित है, जो रांची से 45 किलोमीटर दूर पर दूरी पर स्थित है। इसकी ऊंचाई जो है अंठानवे मीटर है। तो आंसर हो जाएगा रांची। आइए नेक्स्ट देखते हैं, अफ्रीका की मूलभूत जनजाति पिग्मी किस नदी घाटी में पाई जाती है? नाइजर, नील, कांगो, जम्बेजी। तो अफ्रीका की मूलभूत जनजाति पिग्मी किस नदी घाटी में पाई जाती है? तो ये आंसर होगा option B, oh sorry B, Congo, ठीक है ना। तो विश्व ऑप्शन बी। तो विषुवतीय क्षेत्रों में निवास करने वाले नाटे कद के बौने लोगों को पिग्मी के नाम से जाना जाता है। कांगो बेसिन में पिग्मी जनजाति पाई जाती है। आइए नेक्स्ट देखते हैं, विश्व का कौन सा देश मुलायम लकड़ी एवं लकड़ी की लुगदी का सबसे बड़ा उत्पादक एवं निर्यातक है? यूएसए, नॉर्वे, स्वीडन, कनाडा। तो विश्व का कौन सा देश मुलायम लकड़ी एवं लकड़ी की लुगदी का सबसे बड़ा उत्पादक एवं निर्यातक है? आंसर होगा ऑप्शन डी, कनाडा। उत्तरी अमेरिका देश कनाडा मुलायम लकड़ी एवं लकड़ी की लुगदी का सबसे बड़ा उत्पादक एवं निर्यातक है। यहाँ का कागज उद्योग विश्व प्रसिद्ध है। आइए देखते हैं छठा नंबर क्वेश्चन Geography से, शुष्क भूमि के लिए सर्वाधिक उचित फसल कौन सी है? गन्ना, जूट, गेहूं, मूंगफली। तो शुष्क भूमि के लिए सर्वाधिक उचित फसल जो है वो ऑप्शन डी होगा, मूंगफली। तो इसका कुछ डिस्क्रिप्शन है क्या? शुष्क भूमि के लिए सर्वाधिक उचित फसल मूंगफली है, जिसका सबसे अधिक उत्पादन गुजरात राज्य में होता है और अभी वर्तमान परिदृश्य में भी यही है। यहाँ उत्पादकता के साथ तुलना कर सकते हैं। आइए नेक्स्ट देखते हैं, विश्व की सबसे ऊंची चोटी किस प्रकार के पर्वतों में पाई जाती है? प्राचीन मुर्दार पर्वत, नवीन मुर्दार पर्वत, अवशिष्ट पर्वत, ब्लॉक पर्वत। विश्व की सबसे ऊंची चोटी किस प्रकार के पर्वतों में पाई जाती है? तो ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी नवीन मुर्दार पर्वत। हम्म थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन है। विश्व की सबसे ऊंची चोटियां नवीन मुर्दार बलित पर्वतों में पाई जाती है। हिमालय, इंडीज आदि पर्वत इसके उदाहरण हैं। आइए नेक्स्ट देखते हैं। एट नंबर क्वेश्चन, भारत में कुल कितने राष्ट्रीय राजमार्ग है, उनकी कुल लंबाई तकरीबन कितनी है? तो ये आंसर है ऑप्शन डी चौंसठ और चालीस हज़ार किलोमीटर। तो ठीक है, यहाँ एक सुना छूट गया। अभी के समय में देखते हैं, वर्तमान उस वक्त का था तो उस वक्त से तो हम ये वर्तमान परिदृश्य का क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो ये डी तो अभी फिलहाल याद रखने की जरूरत नहीं है। तभी के अनुसार है, जबकि वर्तमान में 2019 राष्ट्रीय राजमार्ग है जिनकी कुल लंबाई इतना है और ये दिन प्रतिदिन बनता रहता है दोस्तों। तो ये कुछ क्वेश्चन पूछने का तरीका सही नहीं है, बट यदि पूछा जाता है तो आप लेटेस्ट डेटा से अपडेट रहने की कोशिश करें तो बेहतर होगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। भारतीय प्रमाणिक समय आईएसटी एवं ग्रीनविच माध्य समय जीएमटी में अंतर पाया जाता है। तो ये आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी साढ़े पाँच घंटे। भारत का प्रमाणिक समय साढ़े बेरासी डिग्री पूर्वी देशांश से लिया जाता है, अतः भारत का प्रमाणिक समय ग्रीनविच माध्य समय से साढ़े पाँच घंटा आगे है। और किस प्रकार से कैलकुलेट किया जाता है ये आप जानते ही हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र में वन क्षेत्र का प्रतिशत क्या है? तो इसको मैंने वर्तमान समय के अनुसार ऐड कर दिया है, उस समय से हमें कोई मतलब नहीं है और पूछा भी नहीं जाएगा उतना पहले का, ठीक है ना। लेकिन क्वेश्चन का पैटर्न आपको समझना होगा प्रीवियस के अनुसार। तो आइए, भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र में वन क्षेत्र का जो प्रतिशत है वो अभी के समय में इक्कीस दशमलव सात एक प्रतिशत है, ठीक है, जबकि प्राकृतिक संतुलन के लिए तैंतीस प्रतिशत होना चाहिए। योजना आयोग ने इसे तय किया था, ठीक है। अभी के सत्तरवीं वन रिपोर्ट के अनुसार हमने ये डेटा आपको ऑप्शन बी दे दिया है, ठीक है। और जिस समय भी आपका एग्जाम हो उसके अनुसार इसको आप अपडेट करते रहें तो बेहतर होगा। भाखड़ा नांगल किस नदी पर बनाया गया है? रावी, सिंधु, चेनाब, सतलज। तो भाखड़ा नांगल बहुउद्देशीय परियोजना पंजाब में सतलज नदी पर निर्मित है। इस परियोजना का निर्माण उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में हुआ था। यह परियोजना पंजाब, हरियाणा और राजस्थान की संयुक्त परियोजना है। तो ऑप्शन डी सतलज। आइए नेक्स्ट देखते हैं। असम कुल मिलाकर कितने राज्यों पर राज्य प्रदेशों से घिरा हुआ है? छः, सात, आठ, नौ। तो आंसर हो जाएगा ये सात राज्यों से घिरा हुआ, ऑप्शन बी। असम राज्य को पश्चिम बंगाल, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश अर्थात सात राज्यों की सीमा छूती है तथा दो देश भूटान और बांग्लादेश की सीमा भी असम राज्य से मिलती है। आइए नेक्स्ट देखते हैं।
लक्षद्वीप में कितने द्वीप हैं? सत्ताईस, सत्रह, सैंतीस, सैंतालीस। तो ऑप्शन में सैंतीस था दोस्तों, इसलिए उस वक्त आयोग इसको सैंतीस माना है। लक्षद्वीपों के छत्तीस द्वीपों का समूह है जो प्रवाल निर्मित है, इसमें दस द्वीप आबाद और शेष निर्जन है। आइए नेक्स्ट देखते हैं, भारत में सर्वाधिक गेहूं उत्पादक राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, मध्य प्रदेश। और अभी के प्रदेश में भी उत्तर प्रदेश है, उस वक्त भी था। ठीक है, भारत में सर्वाधिक गेहूं उत्पादक राज्य उत्तर प्रदेश है। ये सब डेटा देख लिया जाना चाहिए, ठीक है ना। दूसरा पंजाब है, उत्पादकता के साथ ये तुलना आप कर सकते हैं। तो ये सब डेटा को आपको जुटाना होगा। तो ये एग्जाम के वक्त इस तरह के डेटा को मैं लेकर जरूर आऊँगा। फिलहाल प्रीवियस को देख लेते हैं, ठीक है। भारत के किस राज्य में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व पाया जाता है? तो वो उस वक्त तो पश्चिम बंगाल था दोस्तों, ठीक है ना। लेकिन अभी जो है वो क्या है, सी, आगे पीछे हो गया। चलिए इसी को बी, इसको सी कर देते हैं, यहाँ पे बी सही रह जाएगा, ठीक है। तो भारत के किस राज्य में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व पाया जाता है? तो बिहार में भी फिलहाल है, और ग्यारह छः व्यक्ति प्रति किलोमीटर। आइए देखते हैं झारखंड का लौह अयस्क उत्पादन में सर्वाधिक महत्वपूर्ण जिला कौन सा है? तो अभी भी यही है, ठीक है, सिंहभूम। सिंहभूम जिले का लौह अयस्क उत्पादन में झारखंड में एकाधिकार है तथा यहाँ हेमेटाइट लोहा अयस्क मिलता है। आइए नेक्स्ट देखते हैं, कौन सा प्रमुख उद्योग मुरी झारखंड में स्थापित है? तो ये एल्युमिनियम उद्योग जो है वहाँ स्थापित है, ठीक है ना। नेक्स्ट देख लेते हैं, मैथोन बेल पहाड़ी एवं तिलैया बांध किस नदी पर बनाए गए हैं? तो ये आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बराकर। दामोदर घाटी परियोजना के अंतर्गत मैथोन बेल पहाड़ी एवं तिलैया बांध बराकर नदी पर तथा बर्मा एवं पचेत बांध दामोदर नदी पर स्थित है। आइए नेक्स्ट देखते हैं, जमशेदपुर किस नदी के किनारे अवस्थित है? तो ये क्वेश्चन देखिए ऊपर भी था, ये फिर से डबल डबल एक ही सेट में पूछ दिया गया है, ठीक है। इससे रिलेटेड क्वेश्चन एक और हमने पढ़ा अभी। तो आइए इसका आंसर हो जाएगा सी, स्वर्ण रेखा नदी पे, जमशेदपुर स्वर्ण रेखा नदी के किनारे स्थित है। तो ये हो गया भूगोल। अब आते हैं Civics, क्या प्रीवियस में था वो देखते हैं। भारत के विभिन्न राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय या क्षेत्रीय दल का दर्जा देने का अधिकार किसको है? संसद, राष्ट्रपति, चुनाव आयोग या सर्वोच्च न्यायालय को? तो ये आंसर होगा ऑप्शन सी, चुनाव आयोग को। थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन भी है इसमें, देख ही लेते हैं। करा राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय क्षेत्रीय दल का दर्जा चुनाव आयोग देता है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ चौबीस में चुनाव आयोग के गठन से संबंधित प्रावधान है। आइए नेक्स्ट देखते हैं, न्यायपालिका से कार्यपालिका का पृथक, सॉरी, निम्नलिखित में से भारत में मौलिक कर्तव्य कौन सा है? न्यायपालिका से कार्यपालिका का पृथक्करण, हमारी मिली जुली संस्कृति की समृद्ध विरासत को संरक्षित करना एवं महत्व प्रदान करना, बच्चों के लिए मुफ्त व अनिवार्य शिक्षा, छुआछूत की परंपरा को समाप्त करना। तो कह रहा है ऑप्शन बी जो है ये मौलिक कर्तव्य है ऑप्शन के अनुसार। भारतीय संविधान के भाग चार एक के अंतर्गत अनुच्छेद इक्यावन ए में ग्यारह मूल कर्तव्यों का वर्णन है। उन्हीं में से एक कर्तव्य हमारी मिली जुली संस्कृति के समृद्ध विरासत को संरक्षित करना, महत्व प्रदान करना। वाकई दोस्तों जो है ये मौलिक कर्तव्य में नहीं है। आइए नेक्स्ट देखते हैं, लोकसभा चुनाव में निर्वाचित होने के लिए किसी व्यक्ति के लिए न्यूनतम आयु सीमा क्या है? तो ये आपका है लोकसभा के लिए न्यूनतम आयु सीमा पच्चीस वर्ष। ठीक है, लोकसभा तथा विधानसभा का चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम आयु पच्चीस वर्ष है, जबकि राज्यसभा तथा विधान परिषद का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु तीस वर्ष है। आइए नेक्स्ट देखते हैं, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संवैधानिक प्रावधानों की संघीय संसद राज्य विधान पालिकाओं द्वारा बनाए गए नियमों पर प्राथमिकता प्रदान करता है? तो ये ऑप्शन हो जाएगा सी दो सौ पैंतालीस नंबर ऑप्शन। थोड़ा इसका डिस्क्रिप्शन देख लेते हैं कि अनुच्छेद 245 से 255 में संघ तथा राज्यों के बीच विधायी शक्तियों के वितरण का वर्णन है। अनुच्छेद 245 के अनुसार संसद द्वारा बनाए गए कानूनों के बारे में राज्य क्षेत्रातीत प्रवर्तन के आधार पर आपत्ति नहीं की जा सकती है। आइए नेक्स्ट देखते हैं, राज्यसभा का सभापति कौन होता है? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, लोकसभा का अध्यक्ष। तो राज्यसभा का सभापति जो होता है वो होता है उपराष्ट्रपति। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। आइए नेक्स्ट देखते हैं। ठीक है, अनुच्छेद चौसठ के अनुसार उपराष्ट्रपति जो है राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। आइए देखते हैं, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में इनमें से कौन सर्वोच्च है? सर्वोच्च न्यायालय, संसद, संविधान, धर्म। तो भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में इनमें से कौन सर्वोच्च है? तो ऑप्शन बी होगा। ठीक है, भारतीय संविधान देश का सर्वोच्च मौलिक कानून है। संसद शासन के सभी अंग संविधान से ही शक्ति प्राप्त करते हैं। तो भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में इनमें सबसे सर्वोच्च कौन है? तो संविधान। तो नेक्स्ट देखते हैं, आगे देखते हैं, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में कार्यपालिका के अधीन रहकर कार्य करती है न्यायपालिका, विधानपालिका, चुनाव आयोग, संघ लोक सेवा आयोग। तो भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में कार्यपालिका के अधीन रहकर कार्य करती है, तो ऑप्शन होगा विधानपालिका। तो संविधान के अनुच्छेद पचहत्तर तीन के अनुसार कार्यपालिका विधानपालिका के अधीन रहकर कार्य करती है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, राजनीतिक शब्दावली में शून्यकाल का अर्थ है वह दिन जब संसद कोई कार्य नहीं करता। निलंबित प्रस्ताव बी, सी स्थगन काल, प्रश्न काल के ठीक बाद का समय। तो आंसर होगा प्रश्न काल के ठीक बाद के समय को शून्य काल कहा जाता है। शून्य काल में बिना किसी पूर्व सूचना के अविलंबनीय महत्व के किसी मामले को उठाया जाता है। संसद के दोनों सदनों में प्रश्न काल के तत्काल बाद का समय शून्यकाल कहलाता है। आइए नेक्स्ट देखते हैं, बयालीसवें संविधान संशोधन के दस आधार आदेशों को किस नाम से जाना जाता है? तो ये मौलिक कर्तव्य, बयालीसवें संविधान संशोधन के में ही मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था। उस वक्त मूल रूप से दस जोड़ा गया था, फिर बाद में जोड़ा गया था। तो स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिशों, तो ये कौन सी समिति ने मूल कर्तव्य को जोड़ा था, ये ध्यान रखना है। के आधार पर बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा संविधान के भाग चार ए के अंतर्गत अनुच्छेद इक्यावन ए जोड़कर दस मौलिक कर्तव्यों को समाविष्ट किया गया। वर्तमान में कुल ग्यारह ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं। आइए नेक्स्ट देखते हैं, दस राज्य सरकार का कार्यकारी अध्यक्ष या प्रमुख कौन होता है? तो ये होता है मुख्यमंत्री। ठीक है, संविधान के अनुच्छेद चौवन के अनुसार राज्य सरकार का कार्यकारी अध्यक्ष जो होता है या प्रमुख जो होता है, सॉरी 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 हमने गलती बता दिया, लग रहा था जिस वक्त हम पढ़े, ठीक है ना, लेकिन ये जो ऑप्शन आगे पीछे है उसके कारण हमने ये टिकअप कर लिया बी समझ के। ठीक है, तो राज्य सरकार का कार्यकारी अध्यक्ष या प्रमुख कौन होता है? तो ये होगा राज्यपाल। उसी प्रकार से केंद्र स्तर पे राष्ट्रपति होता है। तो आंसर बी हो जाएगा राज्यपाल। आइए नेक्स्ट देखते हैं, कानूनी विषयों पर राज्य सरकार को कौन परामर्श देता है? तो कानूनी विषय पर जो होता है ये देता है महान्यायवादी। ऑप्शन सॉरी महान्यायवादी नहीं, यहाँ भी ऑप्शन आगे पीछे हो गया है, तो ये आपको हो जाएगा एडवोकेट जनरल या महाअधिवक्ता। तो अनुच्छेद एक सौ पैंसठ के अंतर्गत राज्य सरकार को कानूनी विषय पर महाअधिवक्ता या फिर एडवोकेट जनरल जो है सलाह देता है। आइए नेक्स्ट देख लेते हैं, भारत में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है? तो ये बी सी डी, चलिए देखते हैं। तो ये आंसर होगा नीति निर्देशक सिद्धांत में अनुच्छेद 40। भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत में अनुच्छेद 40 में प्रावधान है, राज्य ग्राम पंचायतों के संगठन के लिए कदम उठाएगा तथा इनको स्वायत्त शासन की इकाई के रूप में कार्य करने के लिए शक्तियाँ प्रदान करेगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, पंचायती राज की तीन स्तरीय प्रणाली में आते हैं, तो ये आपका ऑप्शन डी है, ग्राम पंचायत, पंचायत समिति, जिला परिषद। ठीक है ना, ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद। तो पंचायती राज में त्रिस्तरीय प्रणाली आती है, ग्राम पंचायत, पंचायत समिति तथा जिला परिषद। यदि पश्चिम बंगाल में चार स्तरीय है, ग्राम पंचायत, अंचल पं, अंचल पं, पंचायत, आंचलिक पंचायत, ये दोनों एक साथ है, बीच में कॉमा नहीं, तथा जिला परिषद। ज्ञातव्य है कि कई राज्यों में एक स्तरीय और दो स्तरीय पंचायती संस्थाएं भी मौजूद है। ठीक है, आइए नेक्स्ट देखते हैं। संविधान का तिहत्तरवां संशोधन संबंधित है, तो ये पंचायती राज प्रणाली से ही संबंधित है, ऑप्शन डी हो जाएगा। व्याख्या में हम देखेंगे संविधान का तिहत्तरवां संशोधन लक्ष्मी मल सिंघवी, यहाँ सिंधई नहीं, समिति की सिफारिश पर उन्नीस सौ तिरानवे में पारित कर पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक स्थिति प्रदान किया गया था। ठीक है, तो इस प्रकार से हमने प्रीवियस क्वेश्चन देख लिया जो भी था पैंतालीसवीं में। इसके बाद वाले वीडियो में, अगले वीडियो में मिलते हैं, तब के तक के लिए नमस्कार और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। चलिए।